गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो Prelims Booster का पहला टॉपिक हम आज देखते हैं जो कि है अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस। तो अभी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने आपको पता होगा कि इलाहाबाद हाई कोर्ट में 28 जजेस के अपॉइंटमेंट की है, तो इसलिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस को हमको देखना पड़ेगा। तो पहले तो ये समझ लो कि आर्टिकल 217 में हाई कोर्ट के जो जजेस हैं उनके अपॉइंटमेंट के प्रोसीजर्स को डिफाइन किया गया है, ठीक है। तो chief justice of high court को जब अपॉइंट करना होता है तो प्रेसिडेंट कैसे अपॉइंट करता है उनको? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कंसल्ट करते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को और गवर्नर ऑफ द स्टेट को, ठीक है। तो chief justice of high court के कंटेक्स्ट में याद रखो दो तरह के जजेस अपॉइंटमेंट होते हैं, एक तो directly chief justice of high court जब अपॉइंटमेंट हो रही है तो उसके लिए प्रोसीजर डिफरेंट है, और और नॉर्मल जजेस ऑफ हाई कोर्ट की जब अपॉइंटमेंट हो रही है तो उसके लिए जो प्रोसीजर है वो डिफरेंट है। तो chief justice of high court की जो मैं बात बता रहा हूँ आपको, उसमें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कंसल्ट करते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ और governor of the state in question के साथ, ठीक है। जिस स्टेट में chief justice of high court appoint हो रहे हैं उनके गवर्नर से भी पूछा जाता है, ठीक है। अब जो बाकी जजेस होते हैं हाई कोर्ट में, जैसे जो अब 28 जजेस इलाहाबाद हाई कोर्ट में जिनकी अपॉइंटमेंट हुई है, उनकी अपॉइंटमेंट कैसे हुई होगी? तो जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है वो two senior most supreme court जजेस को के साथ एक कोलेजियम बनाया हुआ है उन्होंने, ठीक है। ये किसके लिए बनाया हुआ है? अपॉइंटमेंट ऑफ हाई कोर्ट जजेस। अब याद रखो, appointment of high court जजेस does not mean chief justice of high court, ठीक है। सिर्फ नॉर्मल जो हमारे जजेस हैं हाई कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के नहीं, हाई कोर्ट के जो जजेस के अपॉइंटमेंट है उसके लिए जो कॉलेजियम सिस्टम है उसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और जो दो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जजेस होंगे उनका कॉलेजियम सिस्टम है। उनको रिप्रेजेंट कौन कर रहा है? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक है। उनको वो जो ये कॉलेजियम सिस्टम है ये लॉ मिनिस्ट्री को नाम देता है, ठीक है। अब ये लॉ मिनिस्ट्री को जो नाम देगा, अब ये बेसिकली आप ये याद रखो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो ये जो ये कॉलेजियम सिस्टम है ये उस कंसर्न्ड स्टेट के chief justice of high court को भी कंसल्ट करते हैं, ठीक है। अब अब याद रखो कि उस उन जिस कंस, अब ये थोड़ा सा डिटेल में जाने वाली बात हो जाएगी, बट आपको फिर भी पता होना चाहिए कि जब वहाँ हाई कोर्ट के जजेस की अपॉइंटमेंट होनी है तो जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का जो एक तो कॉलेजियम है वो, और <clears throat> जो हाई कोर्ट जिस जिस हाई कोर्ट में जजेस की अपॉइंटमेंट होनी है उनके भी वहाँ पे chief justice of high court का एक कॉलेजियम सिस्टम होता है, ठीक है। अब ये आपको जानने की ज़रूरत नहीं है कि उस कॉलेजियम सिस्टम में कौन कौन से जजेस होते हैं या कितने सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं, इतना डिटेल में हमें समझने की ज़रूरत नहीं है। बट समझ लीजिए कि उधर के chief justice of high court को हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है वो कंसल्ट करेंगे और फिर जो नाम डिसाइड होंगे उसको लॉ मिनिस्ट्री को भेजा जाएगा और जो लॉ मिनिस्ट्री है वो उसको उस उन नामों को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को भेजती है, ठीक है। अब फिर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया या तो उन नामों को अप्रूव कर देते हैं या फिर उस उस उन नामों को रिकंसिडरेशन के लिए भेज देते हैं सुप्रीम कोर्ट को, ठीक है। अगर फिर भी सुप्रीम कोर्ट वो नामों को दोबारा भेज देते हैं तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को उन पर्सन्स को अपॉइंट करना पड़ता है, ठीक है।
अब क्वालिफिकेशन क्या है हाई कोर्ट जज की? पहली क्वालिफिकेशन तो यह है कि वो judicial office in territory of India कम से कम दस साल तक आ, कोई जज होने चाहिए, वो किसी भी चाहे डिस्ट्रिक्ट या किसी लोअर जो कोर्ट के जज होने चाहिए मिनिमम टेन ईयर्स के लिए, ठीक है। या फिर वो हाई कोर्ट के ही एडवोकेट होने चाहिए दस साल तक के लिए, ठीक है। अभी सिर्फ ये दो कंडीशंस हैं क्वालिफिकेशन में। जो तीसरी कंडीशन जो कि सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए होती है स्पेशली, जो डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट की, वो हाई कोर्ट के कंटेक्स्ट में नहीं है अवेलेबल, ठीक है। अब याद रखना, आपको कंफ्यूज कंफ्यूज मत होना। असल में आपके दिमाग में क्या आएगा कि सुप्रीम कोर्ट के कंटेक्स्ट में डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट की पॉसिबिलिटी नहीं है जज बनने की, लेकिन ये गलत है। असल में हाई कोर्ट ऑफ किसी स्टेट के हाई कोर्ट में डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट को जज बनाने की पॉसिबिलिटी या प्रोविजन नहीं है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं कि जो जज थ्री जजेस केस हैं वो भी हमारे लिए क्योंकि इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो हम देख लेते हैं फर्स्ट जजेस केस जो थे जो 1981 में आया था, अब वो किस लिए आया था, ये क्यों क्यों न्यूज क्यों ये केस गया था सुप्रीम कोर्ट में। उसमें ये देखा गया था कि जब जजेस की अपॉइंटमेंट होती है तो उसमें सीजीआई से कंसल्टेशन की बात की जाती है कि प्रेसिडेंट कंसल्ट करेगा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ। तो उन्होंने पूछा था कि क्या जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया उसके साथ कंसल्टेशन करनी है, क्या उनकी कंकरेंस भी चाहिए? मतलब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से पूछते हैं तो क्या अगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कोई दूसरा नाम बताते हैं या फिर हाँ या ना करते हैं तो प्रेसिडेंट के ऊपर वो बाइंडिंग है या नहीं? तो उन्होंने जो फर्स्ट जजेस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा 1981 में कि नहीं, उनके प्रेसिडेंट के ऊपर वो जो डिसीजन है वो बाइंडिंग नहीं है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का, ठीक है। तो अब इसमें क्या हुआ कि जब प्रेसिडेंट के पास प्रेमेसी आ गई, प्रेमेसी ऑफ एग्जीक्यूटिव जो ऑर्गन ऑफ द स्टेट हो गई, तो एग्जीक्यूटिव के पास प्रीमेसी रही बारह साल तक। मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अगर हाँ करे या ना करे, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अपॉइंट कर सकता था। तो इसका मतलब क्या हुआ कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का मतलब क्या होता है बेसिकली यूनियन कैबिनेट। तो यूनियन कैबिनेट जो लॉ मिनिस्ट्री है, जो जो वो नाम चाहते थे उसको उनको जजेस बनाते रहे, बारह साल तक ऐसा होता रहा। लेकिन फिर सेकंड जज केस आया, ठीक है, <clears throat> 1993 में ये सुप्रीम कोर्ट एडवोकेट्स, अब ये फर्स्ट जजेस केस में आप नाम याद रख लेना, एसपी गुप्ता केस, ठीक है, इसको फर्स्ट जजेस केस कहते हैं। सेकंड जजेस केस में क्या नाम है, Supreme Court Advocates on Record Record Association versus Union of India case, ये है हमारा सेकंड जजेस केस, ये 1993 का है। इसमें पूछा गया कि क्या जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, ये दोबारा क्वेश्चन अराइज हुआ कि क्या जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उनकी जो रिकमेंडेशन है, जो उनकी कंसल्टेशन की बात करती है, तो जब वो रिकमेंडेशन देते हैं प्रेसिडेंट को, क्या वो प्रेसिडेंट के ऊपर बाइंडिंग है? तो उसमें कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने पूरी पुरानी जजमेंट को बदल दिया। उन्होंने कहा कि हाँ, जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उनकी जो रिकमेंडेशन है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के ऊपर बाइंडिंग है। जो कंसल्टेशन है उसका कंकरेंस के साथ रिप्लेस कर दिया। उस उन्होंने कहा कि कंसल्टेशन का मतलब है कंकरेंस, कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की कंकरेंस लेनी पड़ेगी। कंकरेंस मतलब इजाज़त लेनी पड़ेगी एक तरह से, ठीक है। तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को एक तो उन्होंने इजाज़त लेना कंपलसरी कर दिया, और दूसरा उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की कंकरेंस लेने का मतलब है एक collegium system. Chief justice of India अकेले नहीं होंगे, कुछ और जजेस भी होंगे जो जिन जो वो फैसला लेंगे नामों पर जो जिन जजेस की अपॉइंटमेंट करनी है, ठीक है। तो इससे कोलिजियम सिस्टम बॉर्न हुआ, ठीक है। अभी ये नहीं बताया कि कोलिजियम में लोग कितने होंगे, कितने जजेस होंगे, ये अभी कुछ नहीं बताया सुप्रीम कोर्ट ने सेकंड जजेस केस में, लेकिन ये बोला है कि कोलिजियम सिस्टम होना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप याद रखो, आपको प्री के लिए ये फैक्ट इंपॉर्टेंट है कि सेकंड जजेस केस में कोलिजियम सिस्टम जो है वो बॉर्न हो गया था, ठीक है। अब क्योंकि ये नहीं बताया गया है कि कोलिजियम सिस्टम में कितने जजेस होंगे, तो थर्ड जजेस केस जब आया 1998 में, तो president of India K R Narayanan ने presidential reference to Supreme Court, अब ये presidential reference to Supreme Court कौन से आर्टिकल में मेंशन है? Article 143 of Indian constitution. तो आर्टिकल 143 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से प्रेसिडेंट ने सुप्रीम कोर्ट से ये पूछा कि कंसल्टेशन जो है वो 124 आर्टिकल 124 क्या है सुप्रीम कोर्ट के जजेस के अपॉइंटमेंट, 217 क्या है हाई कोर्ट के जजेस के अपॉइंटमेंट, 222 क्या है ट्रांसफर ऑफ हाई कोर्ट जजेस। तो इसमें कंसल्टेशन का मीनिंग क्या है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने दोबारा कंफर्म करने की बात कही, ठीक है। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि कंसल्टेशन का मतलब है कि consultation with a number of जजेस in the informing the CJI's opinion. अब ये कोलिजियम सिस्टम की बात हो रही है कि सीजीआई अकेले ही नहीं, सीजीआई के साथ जो और भी जजेस हैं उन सब की कंसल्ट उनके साथ कंसल्टेशन करनी है। और अब उन्होंने प्रोसीजर बता दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि CJI plus four senior most colleagues, C chief justice of India के साथ फोर सीनियर मोस्ट जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस होंगे वो ही वो वो कोलिजियम सिस्टम बनाएंगे सुप्रीम कोर्ट के जजेस के अपॉइंटमेंट के केस में, ठीक है। और CJI plus two senior most colleagues in the case of appointments to high court, chief justice of India plus two senior most जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट अगर हमें वो वो कोलिजियम बनाएंगे appointments to the high court जजेस, ठीक है। जब हाई कोर्ट के जजेस की अपॉइंटमेंट करनी होगी तो ये CJI plus two senior most colleagues का कोलिजियम होगा, ठीक है। तो अब दोबारा क्या हुआ, अब ये केस पलट गया, अब ये एक तरह से कंटेक्स्ट पलट गया है कि प्रीमेसी ऑफ हाई जुडिशरी जो है वो एग्जीक्यूटिव के ऊपर जजेस के अपॉइंटमेंट के कंटेक्स्ट में primacy of judiciary over executive दोबारा एस्टेब्लिश कर दी गई, ठीक है। तो ये हमारा थर्ड जजेस केस था। तो फर्स्ट जजेस केस में primacy of executive over judiciary आ गई थी, लेकिन थर्ड जजेस केस में primacy of जुडिशरी ओवर एग्जीक्यूटिव आ गई है। तो अब यही कोलिजियम सिस्टम चल रहा है। बीच में एनजैक आया था, national judicial appointments commission, but उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल करके इनवैलिड कर दिया गया है। तो वो अब <clears throat> जो हमारा थर्ड जजेस केस है उसी के बेसिस पे हमारे जजेस की अपॉइंटमेंट होती है, ठीक है। अब नेक्स्ट जो टॉपिक हमारा न्यूज़ में चल रहा है वो है विंटर सेशन ऑफ पार्लियामेंट। अभी क्योंकि दिल्ली में कोविड के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, तो जनरली हमारा जो विंटर सेशन ऑफ पार्लियामेंट जो लास्ट वीक ऑफ नवंबर में शुरू होना था वो अब शुरू नहीं होगा, इस बार उसको मिस किया जाएगा। ये पहले कभी क्या मिस हुआ है? हाँ जी, पहले भी 1975 में, 1979 में और 1984 में विंटर सेशन को नहीं बुलाया गया था, ठीक है। अब थोड़े से फैक्ट्स देख लो आप कि विंटर सेशन की डेट्स क्या होंगी, इसको कौन डिसाइड करता है? Cabinet committee on political affairs, ठीक है। तो यूनियन कैबिनेट में जो कमेटीज़ होती हैं उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी है cabinet committee on political affairs, वो मिलती है और डिसाइड करती है कि कौन सी डेट्स पे जो सेशन होंगे पार्लियामेंट के सेशन वो बुलाए जाएंगे। फिर वो नाम वो आगे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को रिकमेंड करती है, वो जो आई I mean mean, जो वो डेट्स हैं वो सेशन की वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को रिकमेंड करती हैं और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया फिर समन करता है पार्लियामेंट को, ठीक है। तो उन्हीं डेट के हिसाब से president of India summoning of parliament करता है। तो अब ये याद रखो कि समनिंग ऑफ पार्लियामेंट की पावर तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास है, ठीक है। अब आपको ये भी पता होगा कि दो सेशंस ऑफ पार्लियामेंट, जैसे बजट सेशन, मानसून सेशन और विंटर सेशन, तीन तरह के हमारे सेशन होते हैं, तो दो सेशन के बीच में छः महीने से ज़्यादा का गैप नहीं हो सकता, ठीक है। तो अभी हमारा सितंबर में लास्ट सेशन हुआ है, हमारा मानसून सेशन, तो सिक्स मंथ्स से पहले पहले ही हमको अगला सेशन बुलाना पड़ेगा। जनरली वैसे हमको विंटर सेशन बुलाना था, बट अगर हम इसको मिस भी कर रहे हैं तो हमको हम अगला जो सेशन हमारा बजट सेशन है वो फेबररी में जनरली बुलाएंगे या लास्ट वीक ऑफ जनवरी में बुलाएंगे, तो हमारा सिक्स मंथ का क्राइटेरिया फुलफिल रहेगा, तो वो वायलेट नहीं होगा, ठीक है। तो इस बार आपको याद रखना पड़ेगा कि विंटर सेशन जो है वो हमने मिस किया है, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक हमारा है कन्फ्लिक्ट इन इथोपिया। अब आप कुछ दिनों से न्यूज़ में देख रहे हो कि इथोपिया बहुत न्यूज़ में चल रहा है, वहाँ पर कुछ कन्फ्लिक्ट चल रहा है, मिलिट्री कन्फ्लिक्ट चल रहा है, पॉलिटिकल कन्फ्लिक्ट चल रहा है, ये टीपीएलएफ की बात हो रही है। तो इसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। इसको मैं पहले सीधा ही आपको मैप के थ्रू समझाता हूँ, बाकी आप पीडीएफ में तो इसको पढ़ ही लोगे, मैं आपको मैप के थ्रू ये थोड़ा जो टॉपिक है इसको समझा देता हूँ, ठीक है। अब इथोपिया जो है वहाँ पर एक तो दो आप एक तो नाम आप याद रखो कि ये हैं जो प्रेसिडेंट वहाँ के, आई I mean mean, जो प्राइम मिनिस्टर है वहाँ के, अबी अहमद, ठीक है। <coughs> ये अबी अहमद जो हैं ये यहाँ पर जीत के आए हैं इथोपिया में, और ये एक तरह से मेजॉरिटेरियन पॉलिटिक्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। जो यहाँ पर मेजॉरिटी कम्युनिटी में एक ये नाम है ओरोमोस।
ओरोमोस जो है, थोड़ा सा आप एथनिक्स, एथनिसिटी समझ लेते हैं इस, इस एरिया की। जो टिग्रे पीपल हैं वो वहाँ के एथनिसिटी में माइनॉरिटी में है, सिक्स परसेंट ऑफ इथोपिया की पॉपुलेशन में है, ठीक है। ओरोमोस पीपल जो है वो थर्टी फोर परसेंट पॉपुलेशन में है इथोपिया की, और अम्हारास जो है वो ट्वेंटी सेवन परसेंट पॉपुलेशन में है। तो जो हमारे जो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट होकर आए हैं, प्राइम मिनिस्टर अबी अहमद, ये ओरोमोस के फेवर में एक तरह से आप लगा लीजिए कि ओरोमोस ये प्रेज, ये जो फेडरल गवर्नमेंट, जो पूरी इथोपिया की नेशनल गवर्नमेंट को फेडरल गवर्नमेंट कहते हैं, तो टिग्रे जो है ये वो एक, एक समझ लीजिए वहाँ की एक स्टेट है, एक प्रोविंस है <coughs> जहाँ पर ये सिक्स परसेंट ऑफ जो टिग्रे पॉपुलेशन है, जो एथनिक माइनॉरिटी है, वो यहाँ पर रहती है। तो आज तक वहाँ पर क्या होता था कि ये टिग्रे टिग्रे जो थी ये हर वहाँ की कोएलिशन गवर्नमेंट में एक बहुत बड़ा सपोर्ट देती थी वहाँ की गवर्नमेंट बनाने में, ठीक है। तो जब ये जब तक तो ये सपोर्ट देती थी फेडरल गवर्नमेंट बनाने में, तो जितनी भी फेडरल गवर्नमेंट थी तो इनको कंसेशंस देती थी, इनको बहुत रिस्पेक्ट मिलती थी। ये टिग्रे जो जो पॉपुलेशन थी ये हमेशा पावर होल्डिंग पोजीशंस पे रहे हैं, बड़ी बड़ी पोजीशंस पे ये इथोपियन गवर्नमेंट में रहे हैं। तो लेकिन अब थोड़ी गेम चेंज हुई है, ठीक है। अब जो वहाँ पर मेजॉरिटी ओरोमोज हैं, वहाँ से ही ये प्रेसिडेंट जो हैं, आई मीन फिर मैं जो प्राइम मिनिस्टर हैं अबी अहमद, ये इलेक्ट होकर आए हैं। इन्होंने इस बार टिग्रे जो ये टीपीएलएफ है, टिग्रेज पीपल्स लिबरेशन फ्रंट, इनका सपोर्ट नहीं लिया है अपनी सरकार बनाने में, ठीक है। तो टिग्रे पीपल्स फ्रंट तो वैसे एक तो ये आर्म्ड ग्रुप है, तो ये वहाँ पर स्ट्रगल कर रहा था, तो उन्हीं की एक पार्टी है, उसका सपोर्ट इन्होंने नहीं लिया है। तो अब जब इन्होंने सपोर्ट नहीं लिया है तो वहाँ पर जो ये टिग्रे की पॉपुलेशन है, जो टिग्रे एथनिक माइनॉरिटी है, ये <coughs> इनके वहाँ पर कन्फ्लिक्ट दोबारा अराइज हो गया है against majoritarian government of Abiy Ahmed, ठीक है। तो अब टिग्रे में जो है इसमें इन्होंने कहा, इथोपिया में जब इलेक्शन की बात हुई दोबारा, प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि क्योंकि कोविड चल रहा है तो हम इलेक्शन नहीं करवा सकते फेडरल लेवल पर। तो टिग्रे की जो गवर्नमेंट थी वहाँ पर, उन्होंने कहा कि हम तो इलेक्शन करवाएंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर अपने इलेक्शन में करवाने पड़ेंगे, चाहे कोविड है या नहीं, हम रीजनल इलेक्शन तो करवाएंगे। तो जब रीजनल इलेक्शन हुए तो जो टिग्रे जो पीपल लिबरेशन फ्रंट है, जो कि एक तरह से रिबेलियस ऑर्गेनाइजेशन है जो इथोपिया में अटैक्स करती है, जो मिलिटेंट मिलिटेंट भी है और पॉलिटिकल पार्टी भी है, ठीक है, ये मिलिशिया भी है और पॉलिटिकल पार्टी भी है। तो इन्होंने वहाँ पर इलेक्शन करवाए, जिसको जो फेडरल गवर्नमेंट है, जो अबी अहमद है, उन्होंने इसको मान्यता नहीं दी। उन्होंने कहा हम इस इलेक्शन को नहीं मानते, ठीक है। और जो यहाँ पर ये गवर्नमेंट चुनकर आई, उन्होंने कहा हम अबी अहमद को नहीं मानते। तो यहाँ पर जो ये टिग्रे में जो फेडरल गवर्नमेंट के कुछ जैसे मिलिट्री के जो बेस थे उस पर कुछ अटैक हुआ अभी कुछ रिसेंटली, ठीक है। तो फिर इथोपियन जो ये प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने कहा कि आप फेडरल गवर्नमेंट की फैसिलिटीज़ के ऊपर अटैक कर रहे हो, तो उन्होंने मिलिट्री भेज दी यहाँ पर, ठीक है, टिग्रे वाले एरिया में इसको कंट्रोल करने के लिए। अब इसमें जियोपॉलिटिक्स का एंगल भी है कि जो एरिट्रिया है वो टिग्रे के अगेंस्ट है, क्योंकि देख, आप देखो, आप बॉर्डर शेयर, जो भी बॉर्डर शेयर करते होंगे मोस्टली उनमें कॉन्फ्लिक्ट होगा। तो इथोपिया जो है वो इरिट्रिया के साथ मिलके इनको दबाना चाह रहा है एक तरह से। अब टिग्रे को सूडान का सपोर्ट मिला हुआ है, जो सूडान के जो आउस्टेड प्रेसिडेंट थे, जो ओमार I think Bashir नाम था उनका, तो उनका I think देख लेते हैं यहाँ पे ओमार बशीर ही है शायद नाम उनका, तो ओमार बशीर का इनको सपोर्ट मिला हुआ है। ओमार बशीर ओमार बशीर जो सूडान के प्रेसिडेंट थे, उनका सूडान, उनसे इनको टिग्रे को सपोर्ट मिला हुआ है। तो ये दोनों एक साइड हो गए हैं और जो एरिट्रिया और इथोपिया इकट्ठे हो गए हैं अगेंस्ट टिग्रे, ठीक है। तो ये सारा कन्फ्लिक्ट है कि मेजॉरिटी वर्सेस माइनॉरिटी का कन्फ्लिक्ट है ये। अब इसमें ये डर लग रहा है कि कहीं ये जो कन्फ्लिक्ट है ये फैलता हुआ इस इथोपिया में एक तरह से सिविल वॉर की सिचुएशन ना आ जाए, इसलिए सारी कंट्रीज़ का इस इनके तरफ फोकस हुआ हुआ है, ठीक है। तो जियोपॉलिटिकल एंगल भी आ गया एरिट्रिया और इथोपिया का, सूडान और टिग्रे का, और <clears throat> मेजॉरिटी वर्सेस माइनॉरिटी की जो पॉलिटिकल कन्फ्लिक्ट है वो भी इसके अंदर इन्वॉल्व हो गया है। तो ये बहुत कॉम्प्लेक्स सी सिचुएशन है। तो लोगों को डर लग रहा है कि कहीं से इसमें सिविल वॉर की सिचुएशन ना आ जाए इथोपिया में। बाकी भी जितने ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पर माइनॉरिटीज़ रहती हैं, तो वो भी अगर इनके इथोपिया फेडरल गवर्नमेंट के खिलाफ उठ गई तो इथोपिया में सिविल वॉर की सिचुएशन अराइज होने के बहुत चांस है, ठीक है। तो अब आपके लिए UPSC में क्या इंपॉर्टेंट है इसके लिए, एक तो कि इथोपिया क्योंकि ये न्यूज़ में चल रहा है तो इसके साथ कौन कौन सी कंट्रीज़ बॉर्डर शेयर करती हैं, तो सोमालिया, जिबूती, एरिट्रिया <clears throat> और सूडान, फिर नीचे साउथ सूडान। बाकी आप मैप में और भी देख लेना नीचे कौन कौन सी और कंट्रीज़ हैं जो उसको शेयर करती हैं बॉर्डर इथोपिया के साथ, तो ये आपको Prelims में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो हमारा एक और अब टॉपिक जो है वो न्यूज़ में है गुपकार डिक्लेरेशन। अभी रिसेंटली आपने देखा होगा कि union home minister Amit Shah ji ने गुपकार डिक्लेरेशन, जो गुपकार अलायंस है, सो कॉल्ड गुपकार अलायंस, इनके अगेंस्ट बहुत सारी ट्वीट्स की हैं। इन्होंने बोला है कि ये गुपकार डिक्लेरेशन के जो मेंबर्स हैं ये फॉरेन सपोर्ट मांग रहे हैं। बेसिकली क्या हुआ था कि जो फारूक अब्दुल्ला जो इनके प्रेसिडेंट हैं गुपकार डिक्लेरेशन के, या चेयरमैन हैं गुपकार डिक्लेरेशन के, उन्होंने कहा था कि हम चाइनीज़ इंटरफेरेंस की डिमांड भी कर लेंगे <clears throat> या उन्होंने एक ऐसा एक तरह से एक तरह से इनडायरेक्ट वे में बोला था कि हम चाइनीज़ इंटरफेरेंस की डिमांड करेंगे जम्मू कश्मीर का स्टेटस जो रिस्टोर करने में, ठीक है। तो <clears throat> यूनियन होम मिनिस्टर ने अभी रिसेंटली सीरीज़ ऑफ ट्वीट्स में इनको टारगेट किया है, इवन जो वहाँ की ये सो कॉल्ड पार्टीज़ हैं जो जम्मू कश्मीर की, उनको टारगेट किया है कि आप देश तोड़ने की बात मत करो। अब देख लेते हैं कि गुपकार डिक्लेरेशन, आप बहुत टाइम से आप न्यूज़पेपर में देख रहे होगे कि ये गुपकार डिक्लेरेशन की बात होती है, कभी इसमें कोई अलायंस में मेंबर आ जाता है, कभी कोई इसमें इनको धोखा दे देता है। तो ये गुपकार डिक्लेरेशन बेसिकली है क्या? तो गुपकार डिक्लेरेशन जब चार अगस्त 2019, अब ये डेट याद रखो, ठीक है, पाँच अगस्त 2019 को तो एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 हुआ था, ये आपको पता होगा। चार अगस्त को मतलब एक दिन पहले, ये जो वहाँ की जम्मू कश्मीर की पॉलिटिकल पार्टीज़ थी, इनको ऐसा लगने लग गया था कि कुछ एक दो दिन में कुछ जम्मू कश्मीर के स्टेटस के साथ सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ छेड़खानी करने लगी है, ठीक है। तो ये सारी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, इन्होंने इकट्ठे आके गुपकार डिक्लेरेशन क्यों है इसका नाम, गुपकार रेजिडेंस जो है वो फारूक अब्दुल्ला का, का जो है उनका घर है गुपकार रोड पे श्रीनगर में। तो उनके घर पे जब ये डिक्लेरेशन इशू की कि कोई भी अगर जम्मू कश्मीर का स्टेटस चेंज किया जाएगा तो वो उसके अगेंस्ट है, तो क्योंकि उनके घर पे गुपकार रोड पे उनका घर है, तो उसी गुपकार रोड के नाम पे ये गुपकार डिक्लेरेशन को नाम दिया गया है, ठीक है। तो बेसिकली ये पॉलिटिकल मूवमेंट है आ, कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ की, आपको नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं। बेसिकली आप याद रखो कि बीजेपी के आगे अलावा सारी जितनी भी जम्मू कश्मीर की पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो सारी इसमें इन्वॉल्व हैं, ठीक है। अब <clears throat> गुपकार डिक्लेरेशन क्या है? गुपकार डिक्लेरेशन जो है वो कहती है कि हमें कॉन्स्टिट्यूशनल बैटल लड़नी है, ठीक है। अब याद रखो हमारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर ही ये बैटल लड़ने की बात कर रहे हैं, एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बैटल नहीं लड़ना चाहते ये। ये कह रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल बैटल ही हम लड़ेंगे, पॉलिटिकल प्रॉब्लम जो है जम्मू कश्मीर की उसको डायलॉग के साथ पीसफुली रिजॉल्व करेंगे। तो कॉन्स्टिट्यूशनल बैटल क्या है? थ्री हंड्रेड आर्टिकल 370 को वापस रिस्टोर करना, क्योंकि वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट था। आर्टिकल 35 ए जो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट था उसको रिस्टोर करना। तो कॉन्स्टिट्यूशन के बाहर जाके ये कोई बैटल नहीं लड़ना चाहते, कॉन्स्टिट्यूशन के ही अंदर रहकर ये इस पॉलिटिकल प्रॉब्लम जो है जम्मू कश्मीर की उसका रेजोल्यूशन चाहते हैं, ठीक है। तो <clears throat> अब वो ऑब्जेक्टिव्स क्या है इनके, वो कैसे ये अचीव करेंगे अपनी जो उनका जो कॉन्स्टिट्यूशनल बैटल के जो उनका गोल है वो कैसे उसको अचीव करेंगे? वो कह रहे हैं कि बॉयकॉट करेंगे हम जम्मू कश्मीर के असेंबली के इलेक्शंस, जो कि अभी तो वैसे नहीं हो रहे हैं, बट ये बात चल रही है कि कुछ टाइम में यूटी ऑफ जम्मू कश्मीर में एक विद लेजिस्लेटिव असेंबली होगी, तो वो उन इलेक्शंस का बॉयकॉट करेंगे जब तक कि special status of Jammu Kashmir restore नहीं हो जाता। और वो सारे स्टेक होल्डर्स जो भी जिनका भी स्टेक इन्वॉल्व है जम्मू कश्मीर के पीस पीस में या पॉलिटिकल जो रिस्टोरेशन ऑफ आर्टिकल 370 में, खासकर सेपरेटिस्ट लीडर्स, जो जम्मू कश्मीर में सेपरेटिस्ट लीडर्स हैं, जो इंडिया से अलग ही होने की बात करते हैं, जो जम्मू कश्मीर को अलग करने की बात करते हैं, टोटली अलग होने की बात करते हैं, वो 370 नहीं मान, मांग रहे, वो तो प्रॉपर ही जो कश्मीर को अलग करने की बात कर रहे हैं। उन सब लोगों को भी ये क्या कह रहे हैं कि हम उनसे बात करेंगे, गुपकार डिक्लेरेशन वाले कह रहे हैं कि हम उनसे बात करके उनको भी कॉन्स्टिट्यूशनल बैटल के अंदर ही इन्वॉल्व करना चाहते हैं, ठीक है। अब इनका मोटिव क्या है? Protect the and defend the identity, autonomy and special status of Jammu and Kashmir, ठीक है। तो ये हमारी थी गुपकार डिक्लेरेशन। ये हमारे आज के टॉपिक्स हैं। We'll meet next time with new topics. Until then, goodbye and take care.